गुटना, कंधा या कमल, चाहे जैसा हो दर्थ, डॉक्टर आर्थो आपको देता है दर्थ से पूरी आजाती, एक भरपूर सिद्धिगी नमस्ते, मेरा नाम है निखिल और आप देख रहे हैं दिललन टॉप का इंटरनाशनल यूज पुलिटिन दुनियादारी आज सुनाएंगे एक जीनियस आर्टिस्ट की कहानी, एक छुई मुई सा आर्टिस्ट जो बात करने के लिए शब नहीं खोशता था, पियानो बजाता था एक दफ़ा उसने बहन से कहा कि दफन किये जाने के ख्याल से ही उसका दम घुटने लगता है, ये कहने के कुछ रोज बाद उसकी मौत हो गई, बहन ने उसके शरीर को चिरवाया और उसका दिल निकाल कर भाग गई इस बात को अब 171 साल बीच चुके हैं, उस आर्टिस का संगीत उसकी कहानिया अब भी जिन्दा हैं, और जिन्दा है उसका वो दिल जो ब्रैंडी के एक जार में डूबा, आज भी सुरक्षित रखा है अब तक लोग कहते थे उस जीन्यस कलाकार की कहानी बस तीन शब्दों में बताई जा सकती है, प्यानो, प्रसिद्धी और बीमारी मगर अब इस कहानी में एक और शब्द जुड़ गया है, समलेंगिक्ता और इस नए एडिशन से उस कलाकार का देश गुस्से में है क्यों? क्योंकि एक तरफ जहां वो इस कलाकार को अपना नैशनल आइकन मानते हैं, वही घंगोर, होमोफोबिक भी है उन्हें समलेंगिक्ता एक गंदी बीमारी लगती है, यहां के राशपती कहते हैं कि समलेंगिक्ता विनाशक है, पधानमंतरी समलेंगिक्ता को देश के लिए खत्रा बताते हैं यह पूरा मामला क्या है? विस्तार से बताते हैं आप यूरोप में एक देश है पोलन इसकी राजदानी है वार्सौ इसे पोलिश भाषा में वर्सावा भी कहते हैं मार्च 1810 की बाद है इसी वार्सौ के पास एक गाउ में पैदा हुए फ्रेडरिक फ्रांसवा शौपैन मा पोलिश पूल की थी और पिता फ्रेंच शौपैन की सेहत बचपन से ही बहुत नाजूक रहती थी सांस लेने में परिशानी होने थी वजन घटता था डाइरिया रहता था और ये सारी चीज़ें उनके साथ हमेशा लगी रहती थी एक और चीज़ टेपल थी उनके साथ उनका पियानो लोग कहते शौपैन चाइल्ड प्रॉडिजी है मतलब एकदम जीनियस, होनहार बच्चा क्यों? इसी लिए कि वो साथ साल की उम्र से ही पियानो कंसर्ट करने लगे थे अपने म्यूजिक पीसेस बनाने लगे थे पोलन में खूब नाम कमाने के बाद बीस बरस की उम्र में शौपैन चले गए फ्रांस, पापा के देश इसी के बाद अपने जीते जी वो कभी लोटे नहीं फ्रांस की रागरिक तभी उन्होंने ले ली शौपैन ने कुल 18 साल गुजारे फ्रांस में खूब पियानो बजाया, आपेरा लिखे सिंफिनीज बनाई और इन्ही की बदावलत वो कहलाए 19 वी सदी के सबसे महान संगीत कारों में से मगर बीमारी ने इस पियानो लिजेंड को जीने का बहुत वक्त दिया नहीं अक्टूबर 1849 की बात है जब 49 साल की उमर में टीबी से उनकी मौत हो गई इससे पहले के शौपैन का श्रीर पैरिस के एक कबरिस्तान में दफनाय जाता शौपैन की बहन लुटविका ने अपने भाई के श्रीर से उनका दिल निकाल लिया बड़ी मुश्किल से लुटविका इस दिल को स्मगल करके पोलन लाई यहाँ उन्होंने फ्रांस के एक मशूर ब्रैंडी कॉन्यक से भरे एक जार में शौपैन का दिल दुबाया और इस जार को सील करके रख दिया वार्सो स्थित होली क्रॉस चर्च के तैखाने में शौपैन का ये दिल आज भी वहाँ सुरक्षित रखा है आप पूछेंगे 19 सदी के एक संगीतकार की एक कहानी हम आज दुनियादारी में आपको क्यों सुना रहे हैं इसलिए सुना रहे हैं कि शौपैन इन दिनो बड़ी चर्चा में है जैसा कि हमने आपको बताया ये चर्चा शुरू हुई सुद्जलन से यहां के सरकारी रेडियो SRF पर 13 नवंबर को एक प्रोग्राम पसारित हुआ जिसका नाम था शौपैन समेन इस प्रोग्राम के बताबिक शौपैन शायद गे थे इस दावे का अधार है शौपैन के लिखे खट जिन पर रिसर्च की है मौरिस विबर नाम के शौपैन के शौपैन ने My Dearest Life लिखकर की है चिठी के आखिर में लिखा है Dearest Lover, Give Me A Kiss इन मेंसे एक चिठी में शौपैन ने लिखा है तुम्हें पसंद नहीं कि कोई तुम्हें चूमें प्लीज मुझे आज ऐसा करने की इजास्त दो बीती रात मैंने तुमसे जुड़ा जो शरार्ती सपना देखा था उस डर्टी ड्रीम की कीमत तो तुम्हें दे नहीं होगी टैटस को भीजी एक और चिठी में शौपैन ने लिखा था कई बार मैं जो बाते तुमसे कहना चाहता हूँ वो सीक्रिट में पियानों को बता देता हूँ शौपैन की अपने पुरुष मित्रों को भेजे चिठीों में कभी प्रेम नीबदिन दिखता है कभी-कभी उनके शब्दों में कामुकता भी जलगती है एक चिठी में तो शौपैन ने ये तक लिखा है कि महिलाओं के साथ उनके अफेर की अफवाहे दरसल उनकी असल भावनाओं को छुपाने का एक लबादा भर है इन चिठीों पर आखिरी रिसर्च की क्यों जनलिस्ट वेबर ने उनका कहना है कि शौपैन के जिठीया बताती है कि किस तरह उन्हें अपनी समलेंगिक भावनाओं को छुपाना पड़ा उनके बाद उनकी बायगरिफी लिखने वालों उन पर रिसर्च करने वालों ने भी शौपैन के होमो सेक्शल रुजहान के प्रती जान बूच कर आखे मून के रखी क्यों? क्योंकि शायद ये लोग शौपैन के सेक्शुलिटी को सामाजिक स्विकारिता के खाचे में फिट कर देना चाहते थे जनलिस वेबर की इस नई रिसर्च से शौपैन का देश पोलन सदमे में इसलिए कि शौपैन पोलन के नायक हैं उसके सबसे चहेते राश्ट्रिय परतीकों में से एक है पोलन को शोपेन परगर्व है और इसलिए वो शोपेन के समलेंगिक रुज़ान को पचा नहीं पा रहा है और इसकी वज़य है पोलन का collective homophobia ये युरोब के सबसे ज्यादा anti-homosexual देशों में से एक है पोलन के कई लागों में लाउट स्पीकर लगा कर समलेंगिक्ता के खिलाफ नफरत उगली जाती है आपको यहां कई बड़े-बड़े पोस्टर्स लगे मिल जाएंगे जहां बच्चों का यौन शोशन करने वालों की तुलना समलेंगिकों से की गई है पोलन के 86% से ज्यादा अबादी कैथलिक है चर्च की बड़ी पकड़ है यहां और यह चर्च कहता है कि वो समलेंगिक्ता की बीमारी को ठीक कर सकता है कुछ सुना सुना लग रहा है मगर पोलन की दिक्कत बस इतनी ही नहीं यहां सरकार भी एंटी-LGBTQ है यहां राश्पती हैं आंड्रे डूडा वो 2015 से पोलन के राश्पती हैं डूडा शुरूम से ही होमोफोबिया को अपने राजनातिक फायदों के लिए इस्तमाल करते आए हैं अभी 2020 की बात है पोलन में चुना हुए इसमें डूडा का मुकाबला था वार्सो के मेर रफाल तरजासकोवस्की से इस चुनाओं की मुख्य थीम थी समलेंगिक था विपक्षी रफाल LGBTQ अधिकारों के समर्थक थे जबकि प्रेजिडिन डूडा का कहना था कि समलेंगिक अधिकारों की बात करना एक विनाशक विचार है और यह अपने आप में कम्यूनिजम से भी बत्तर है चुनाओं के वग्ड डूडा ने कसम खाई कहा कि अगर वो जीतते हैं तो समलेंगिकों को शादी नहीं करने देंगे नहीं उन्हें बच्चे को लेने की पर्मिशन मिलेगी साथ ही स्कूलों और बाकिसारवजनिक संस्थानों में समलेंगिकता को बैन कर दिया जाएगा क्या हुआ इस उनाओं को नतीजा जैसा कि आपने अंदाजा लगा लिया होगा डूडा ही जीते राशपती का पक्षा आपने जान लिया अब आपको पधान मंत्री की बात बताते हैं उनके मंद की बात पोलेंड वाले पी-एम की पोलेंड के पी-एम है मताउस मुराविजस की उनके मताबिक होमोसेक्शुल लजेंडा पोलेंड के लिए बहुत बड़ा खत्रा है समलैंगिक लोग परिवारिक मुल्यों के लिए खत्रा है समाज में उनकी कोई जगे नहीं होनी चाहिए ये नेतरजी के शब्द है इसके अलावा बाकी मंत्री भी समय समय पर समलैंगिकों के खिलाफ जहर उगलते रहते हैं जहर उगलने वाली बात मुझे ऐसा लगता है उनिवर्सल है कहीं कहीं हर जगे के पॉलिटिशन्स इस तरह की काम करते हैं पोलन के शिक्षा मंत्री का बयान है कि समलैंगिकों के तुलना नॉर्मल इंसानों से नहीं की जा सकती है सरकार और आम जनता के स्टैंड के कारण पोलन एल्जीबीटिक्यू समधाय के लिए सबसे अर्सुरक्षित जगहों में से एक है एल्जीबीटिक्यू पर हमले होना, सर्याम उनकी बेईज़फ्ती करना, उनके साथ भेद भाव, उनका सोशल बायकॉट करना ये चीज़ें पोलन में आम हैं फिर 2019 में पोलन के भीतर एक नया ट्रेंड बी शुरू हुआ यहां के कई प्रांत और नगरपालिकाएं खुद को LGBTQ फ्री जोन बताने लगी सितंबर 2020 आते आते तकरीबन 100 लाके इस लिस्ट में शामिल हो गए इन लाकों को मिलाईए तो पोलन का एक तिहाई हिस्सा कबर हो जाएगा माने हंगरी जैसे बड़े देश जैसा इलाका यह यॉरप के हिसाब से बड़ा कह रहे है ना भारत का साइज अलग है और इन लाकों की कुल आबादी एक करोड से ज्यादा है फिर से एक और बार यॉरप के हिसाब से यह बड़ी आबादी है क्या मतलब है LGBTQ free zone का ये भी जान लीजिए इसका मतलब है इन इलाकों से LGBTQ लोगों का सफाया LGBTQ अधिकारों का समर्थन करने वालों का सफाया इन माक इलाकों में रह रहे हैं समलैंगिकों के आगे गिंती के विकल्प थे वो या तो घरबार छोड़ कर कहीं और चले जाएं या फिर अपना sexual रुजहान बदल ले सोचिए कैसे हो पाएगा बीते महिनों में कई समलैंगिक पोलेंट से पलायन भी कर चुके हैं News Agency AP के मताबिक पोलेंट के समलैंगिकों का एक बड़ा धड़ा Britain, Germany, Netherlands और Spain जैसे ये उरोपिय देशों में पलायन कर रहा है ये लोग अच्छी नौकरियों के लिए देश नहीं चौड़ रहे बस ऐसी जगे जाना चाहते हैं जहां उन्हें सम्मान मिले जहां वो रह सके चैन से जहां उनके सेक्शल रुजहान के चलते सरकार उनसे दुश्मनों जैसा बरतावना करे इनी मुद्दों को लेकर अभी अगस 2020 में पोलेंट के भीतर एक बड़ा प्रोटेस भी हुआ प्रदर्शन चुरू होने की वजह बना एक LGBTQ आक्टिविस्ट की गिर्फतारी इस प्रोटेस पर पोलिस ने खूब टूरता दिखाई पीट-पीट कर कईयों का सिर्फ होट दिया ये भी सुना सुना लग रहा है पोलेंट ये उरोपियन यूनियन का सदस्य है EU समलेंगी कधिकारों के प्रती बहुत सजग है ऐसे में पोलेंट ने जब LGBTQ फ्री इलाके बनाए तो EU ने कारवाई की उसने कहा कि वो इन इलाकों की EU से मिल रही फंडिंग को रोक रहा है पिर सितंबर महिने में EU की ने प्रेजडेंट आर्सला वान डेरलेन ने अपने भाशन में ये मुद्दा भी उठा दिया उन्होंने कहा पोलेंट के LGBTQ फ्री जोन्स अमान विये हैं और उनकी EU में कोई जगह नहीं है इसके एक बड़ी बज़ा है EU की ट्रीटी इसमें क्रिमिनल और फैमिली से जुड़े कानूनों में सदस्य देशों के पास बढ़त है इसके एक बड़ी बज़ा है EU की ट्रीटी इसमें क्रिमिनल और फैमिली से जुड़े कानूनों में सदस्य देशों के पास बढ़त है इन मामलों में दखल देने का बहुत स्कोप नहीं है EU के पास वो जब भी हेट क्राइम या भेद भाव से जुड़े नियम लागू करने की कोशिश करते हैं तब पोलेंड जैसे देश समप्रभूता का कार्ड खेल जाते हैं ये भी सुना सुना लग रहा है वैसे भी पोलेंड और हंगरी जैसे सदश्टों के साथ EU की पिछले कुछ समय से पट नहीं रही है वहां बढ़ रही कटरता और ताना शाही के प्रती प्रवित्ती के खिलाफ EU कुछ कर नहीं पा रहा है पोलेंड में हावी इस एंटी-LGBTQ कल्चर के बारे में बताने के बाद एक बार फिर लोटते हैं शोपैन पर पोलेंड की जनता शोपैन को इस देश का फेवरेट बेटा मानती है बहुत गर्व करती है उनके नाम पर हर साल दरजनों प्रूग्राम्स भी होते हैं उनके नाम पर पोलेंड में दर्जनों पार्क्स और इमारते भी हैं देश के सबसे प्रमुक हवाई एड़े का नाम है शोपैन एपो मगर शोपैन को इतना प्रेम करने वाला देश ये मानने को राजी नहीं कि वो समलेंगिक हो सकते हैं पोलेंड में कहा जा रहा है कि जरूर अनुवादक ने शोपैन के चिट्थियों को समझने में गलती कर दी है पोलिश मीडिया इसे वेस्की साज़िश बता रहा है उनका कहना है कि मानलो शोपैन ने अपने पुरुष दोस्त को किस किया मगर इससे ये कहां साबित होता है कि वो गे थे शोपैन के समलेंगिक होने की इस थेयरी पर पोलन की LGBTQ कम्यूनिटी को थोड़ी उमीद बंधी है उनको लग रहा है कि शायद इस बहाने पोलन में समलेंगिकता के लिए थोड़ी सहश्णुता बने मगर जानकारों का कहना है कि ये उमीदे तूट सकती है शोपैन नाशनल सिंबल है पोलन का एक होमोफोबिक स्टेट अपने सबसे बड़े प्रतीक की सेक्शॉालिटी पर होने वाली ऐसी किसी डिबेट को जगे नहीं देगा डिबेट को जगे नहीं देगा ये आपको सुना सुना नहीं लगता है क्या सोचिए एक इंसान किस लिंक के इंसान के साथ सेक्स करने में सहज है किस के साथ वो रहना चाहता है किस के साथ वो अपनी जिंदगी बिताना चाहता है क्या ये तैय करने का अधिकार उसका नहीं है क्या सहमती से किया जाने वाला सेक्स निजी पसंद का मसला नहीं हो सकता है क्या किसी व्यक्ति के समलैंगिक होने की संभावना उसकी महानता को कम कर सकती है क्या शोपैन जैसे महान कंपोजर के संगीत को उनकी सेक्शिल चॉइस के अधार पर आखा जा सकता है शोपैन तो इस दुनिया से चले गए, वो गेत है या नहीं, पोलेंड इसे माने या नहीं इससे शोपैन की लीगिसी में कोई खास फर्क नहीं आएगा मगर जो समलेंगे, जो LGBTQ अभी इस दुनिया में हैं, उन्हें हमारे आपके, हमारी सरकारों के आटिट्यूट से काफी फर्क पड़ता है किसी भी सुसाइटी का होमोफोबिक होना एक कलेक्टिव फेलियर है यह था हमारा बड़ी केवर सेग्मेंट, अब सुर्कियों की बारी पहली सुर्की इरान से है, 28 नुमंबर को इरान के चीफ नियूक्लियर साइंटिस्ट महसिन फकरीजादे की हत्या कर दी गई थी इस मामले में इरान ने सीधे इसराइल का नाम ले लिया है इरान के सुरक्षा प्रमुक हैं अली शमखानी, उन्होंने कहा कि इसराइली अटैकर्स खुद बारदात वाली जगह पर मौजूद नहीं थे उन्होंने दूर बैटकर रिमोर्ट कंट्रोल वाले इलेक्ट्रोनिक गैजट से फकरीजादे को मारा है शमखानी बोले कि फकरीजादे के सेक्योरिटी के पुखता इंतिजाम थे, उनके पास एक सेक्योरिटी डीटेल थी मगर दुश्मनों ने नए तरीकों का इस्तमाल करके मात दे दी दूसरी सुर्की बोट्सवाना से है, यहां से हजारों हाथी पड़ोसी देश अंगोला भेजे जा रहे हैं 1975 से 2002 तक अंगोला में सिविल वार चल रहा था, तब यह हाथी रिफ्यूजी के तौर पर बोट्सवाना आये थे अब अंगोला सरकार इन्हें वापस अपने देश बुला रही है, बोट्सवाना में लगबग एक लाग तीस हजार हाथी हैं, दुनिया भर में हाथियों की सबसे जादा संख्या यही है, कितनी प्यारी बात है, हाथी रेफ्यूजी बनके गए थे और अब अपने देश पर पहुँच गई है, अगर 2019 से जुलाई 2020 तक 11,000 स्क्वेर किलोमेटर का जंगल नश्ट हो चुका है, कितना बड़ा है यह इलाका, भारत के त्रिपुरा राज्य से भी बड़ा, रिपोर्ट के मताबिक एमजान की कटाई पिछले साल की तुलना में साढ़े 9 फीसिती बारी हमारे तारीख सेक्शन की है, आज है एक दिसंबर और ये तारीख जुड़ी है एक हत्या से, एक हत्या जिसके बहाने एक ताना शाह अपने संभावी दुश्मनों को ठिकाने लगाना चाहता था, यह कहानी है एक ऐसे कथिच शुद्धी करण कैंपेन की, जिसके तहत लाखो लोग मार डाले गए, एक हानी है सरगे किरोव की, 1917 की बोल्शेवी करांती किनायकों में से एक है, किरोव की दोस्ती जोसेफ स्टालिन से थी, जब जनवरी 1923 में लेनिन की मौत हुई, लियॉन ट्रोट्स्की को लेनिन का उत्तराधिकारी माना जा रहा था, मगर किनारे हटाया और खुद सोवियत संग के सरवे सरवा बन गए, इस काम में किरोव ने स्टालिन का साथ दिया था, जैसे जैसे स्टालिन का कदब बढ़ता गया, किरोव भी पार्टी में ऊपर चाड़ते गए, 1934 तक वो कम्मिनिस पार्टी के डिसीजन मेकिंग बॉडी, प ऐसे में पार्टी के भीतर का स्टालिन विरोधी गुड किरोव को अपनी आवास बनाने की कोशिश करने लगा, इन कोशिशों का इक आसर भी हुआ, साल 1934 में पुलित विरोग की एक मीटिंग के दौरान किरोव ने स्टालिन क्या लोचना करती, इसके बाद आई एक में गोली मारती गई थी, किरोव मर गए, इक कतल किया था लियोनेड निकोलेव ने, वो सीक्रेट पुलिस NKVD में काम करता था, कई जानकार आरोप लगाते हैं कि स्टालिन ने पहले खुद ही किरोव को मरवाया, और इस हत्या को लांच पैट बनाकर ये प्रचारित करवा कि पार्टी के कुछ लोग उन्हें मरवाना चाहते हैं, फिर इस दावे के साहरे वो अपने दुश्मनों के सफाई में लग गए, 1934 से 1936 तक इस सफाई के तयारी की गई, स्टालिन ने एहम पदों पर अपने वफदारों को बिठा दिया, सारी संस्थाओं का कंट्रोल अप अपने हाथ में लिया, फिर 1936 के गर्मियों में शुरू हुआ विरोधियों और आलोंचकों को ठेकाने लगाने का सिल्सिला, इसे नाम दिया गया The Great Purge, माने महान चुद्धी करन अभियान, ये पूरा अभियान 1936 से 1936 तक चला, इसमें पार्टी लीडर्स पर मनमाने रोप लगाये जाते, उनसे जबरन अपरात कबूल करवाये जाता और फिर सजा के नाम पर उन्हें मार डला जाता। या फिर लेबर कैम्प में भेज दिया जाता था। इस पूरे ऑपरेशन में कुल कितने लोग मारे गए, इसकी ठीक ठाक संक्या बताना मुश्किल है, मगर अनुमान है कि इसमें 10 लाग से ज़्यादा लोग मारे गए आज की दुनियादारी में बस इतना ही, अपने से अधिकारों के प्रती सहिष्ण बनी एक और बात बतानी थी, कल यानि 2 दिसंबर से आपको तारीक सेक्शन हर सुबह 9 बज़े मिला करेगा, शुक्रिया फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्ते। कसर रह गई हमारी कोशिशों में, कसक रह गई कि देश जितना बहतर, जितना महान हो सकता था हो नहीं पाया, और एक कसम रह गई कि देश का जो कर्ज है उसे थोड़ा बहुत तो उतारना है। भावुगता का लबादा ओड़ कर बोलता तो यू बोलता, लेकिन बात सीधी है, तो सच्चे ढंक से आप तक कहीं जानी है। लल्लन टॉब लेकर आया है एक नया प्लैक्फॉर्म, 13 तुझको अरपण। यह प्लैक्फॉर्म उन सब भारत वाशियों के लिए है, जो भारत से दूर किसी दूसरे देश की जमीन पर है, कभी पढ़ाई के लिए, कभी नौकरी के लिए। ये उन सब भारत वंशियों के लिए भी है जिनकी पहचान का हिस्सा ये महान देश है लेकिन कुछ कसर और कसक है तो आईए कसम खाएं कि देश को बहतर बनाएं हमें आप से चाहिए आपके हिस्से का ज्यान जो आप ललन टॉप के जरीए अपने देश वासियों के साथ साजह करें ये मस्ती के पल भी हो सकते हैं जब आप कहीं घूमने जाएं और आपको लगे कि सिर्फ मेरे यार दोस्त और परिवार वाले ही क्यों पूरा देश जाने इ हिस्सा बनिये! खङ्妳 फ़िस्सा प्रशूम् झाल बन्म झाल झाल